आपके जो प्रोग्राम मतलब जो कम्युनिटी है उसमें ज्वाइन करने से पहले मुझे एक्सपोर्ट के बारे में कुछ भी नहीं पता था, सिर्फ एक स्टोरी के जैसा फील था कि हाँ ऐसा होता है। आपका जो workshop है उस उस उसमें अटेंड करने के बाद ना हमको ऐसा लगा कि हाँ हम एक्सपोर्ट कर सकते हैं। आपके कम्युनिटी में ज्वाइन करने के बाद ऐसा लगा कि अरे एक्सपोर्ट हो रहा है वो भी।
जैसे ही आपने शिपमेंट भेजा, पेमेंट आया, आपने खुशियां सबके साथ सेलिब्रेट किया, <laughs> फैमिली की क्या फीलिंग रही इसमें?
सर मैंने जब अ, मैं एक्सपोर्ट कर रही थी ये किसी को नहीं पता था, सिर्फ मैं, मेरे हस्बैंड और मेरे बेटा तीनों ही जानते थे और किसी को नहीं पता था क्योंकि सब लोग डिमोटिवेट ही करते हैं, तो इसलिए मैंने किसी को इन्फॉर्म नहीं किया। उसके बाद जब सबको पता चला सब तो एकदम मतलब मुंह खुला के खुला रह गया, अरे तुमने एक्सपोर्ट कर दिया, कैसे कर दिया, मतलब पेमेंट मिला कि नहीं। ता- मैंने बोला कि हाँ सब सक्सेसफुली हुआ। अ, तो मेरा सर है जो मुझे फुल्ली सपोर्ट किया है, तो मैंने कर कर पाई।
मैम, बायर ने एक कंसाइनमेंट लिया, अभी क्या उनकी और कोई रिक्वायरमेंट है या सिर्फ एक ही चाहिए था उनको कंसाइनमेंट?
नहीं सर, वो उनको मैंने पहले जो कंसाइनमेंट भेज दिया तो वो बहुत खुश है और वो ना नेक्स्ट के लिए रेडी, एक्चुअली प्रोसेस चल रहा है, शायद मैं नेक्स्ट वीक में आपको <laughs> गुड न्यूज दे दूंगी कि मुझे एलसी मिल गया फिर से।
<laughs> वाह वाह। महिलाओं को आप क्या मैसेज देना चाहेंगी, जो भी गर्ल्स या लेडीज, जो, जो भी like you know they are looking from the perspective of महिलाएं हैं, गृहिणियां हैं, उनको क्या मैसेज देना चाहोगे आप?
सर उनके लिए यही मैसेज है कि हम लोग लड़की है तो सब कुछ कर सकते हैं, राइट? कुकिंग भी कर रहा है, केयरिंग भी कर रहा है, सब कुछ कर रहा है ना, तो एक्सपोर्ट भी कर ही सकते हैं। It's like a <laughs> it's like a dish, you know, special dish हम बनाते हैं ना, पंद्रह मिनट लगता है किचन में, बट शायद ये बनने में पंद्रह दिन या फिर पंद्रह हफ्ता लग सकता है, बट ये बन जाएगा।
<laughs>
थोड़ा सा इंस्ट्रक्शन फॉलो करना है और थोड़ा सा डेडिकेशन देना है।
नमस्कार everybody, welcome again each one of you, specially thank you for watching the podcast series. इस पॉडकास्ट को आप तक लेकर आने का पर्पस my respected entrepreneurs केवल इतना है कि आप भी इंस्पायर हो, एनकरेज हो और आप जम के एक्सपोर्ट करें और देश की ग्रोथ में जुड़ें। आज हमारे साथ जो पार्टिसिपेंट हैं, अपने आप में विमेन एम्पावरमेंट के नाम पर एक अमेजिंग कॉन्वर्सेशन आपको सामने समझ में आ जाएगा। एक गृहिणी कैसे exporter बनती है, क्या चीज उन्हें एक्सपोर्ट में लाती है, कैसे पहला शिपमेंट भेजते हैं, भविष्य क्या दिखता है, और विशेष तौर पे मैंने दो उनको अनोखे सवाल पूछे हैं। हमारे व्यापारी गण जो ये वीडियो पॉडकास्ट देखते हैं, चाहे यूट्यूब पर, फेसबुक पर, किसी विज्ञापन में या किसी शॉर्ट्स में, मैडम के पास क्या मैसेज है exporters के लिए, एस्पायरिंग exporters के लिए। और दूसरा क्वेश्चन ये है विमेन एम्पावरमेंट को लेकर के, क्योंकि वो खुद महिला हैं और होम मेकर हैं, तो स्पेशली विमेन एम्पावरमेंट के लिए वो क्या कहना चाहती हैं। सबसे पहले मैं उनका परिचय दूंगा। हमारे साथ जुड़ी हैं जयती मैम करमार। जयती मैम कर्माकर, आपका स्वागत है, नमस्ते एंड welcome.
नमस्ते सर, नमस्ते, thank you for inviting me.
<laughs> Respected ma'am Jayati ma'am, आप अपने बारे में अपना परिचय बताएं सो that एंटरप्रेन्योर्स, व्यूअर्स आपके बारे में और जान पाए। Please go ahead.
Okay. मैं जयती कर्मकार हूँ। आ, मेरा कंपनी का नाम गुलमोहर बुटीक इंटरनेशनल है। मैं कोलकाता से हूँ और मैं अभी एग्रो प्रोडक्ट में डील कर रही हूँ। <clears throat>
Great ma'am, detail में आपसे समझेंगे export इंडस्ट्री में आने के पहले आप क्या करते थे, क्या चीज आपको export में लेकर आई, आपने अपना पहला शिपमेंट कैसे भेजा, एक एक करके क्वेश्चंस को हम लोग अनलीश करेंगे। मेरा पहला सवाल आपसे, export इंडस्ट्री में आने के पहले आप क्या करते थे?
सर, मैं एक्चुअली एक हाउस वाइफ थी। आ, उसके बाद कुछ ही साल पहले मैंने एक बुटीक का बिजनेस स्टार्ट किया, बहुत ही छोटी लेवल पे, घर पे एकदम। तो उसके कुछ ही महीने बाद ना मुझे पता चला कि मेरा जो गोल है, मेरा जो इंटेंशन है, वो ये इसी बिजनेस से ना कंप्लीट नहीं हो सकता। तो उसी उसके बाद मुझे लगा कि मुझे मेरा बिजनेस को स्केल अप करना है। तो सेम बिजनेस को स्केल अप करने के लिए बहुत इन्वेस्टमेंट की जरूरत थी और बहुत इन्वॉल्वमेंट की भी जरूरत थी, जो मेरे लिए इम्पॉसिबल था। तो उसके बाद एक्चुअली मैं और मेरे हस्बैंड दोनों ने बिजनेस का सर्च करी थी, कौन सा बिजनेस करना ठीक रहेगा। तो export business तो बहुत बढ़िया था, बट इसके लिए बहुत नेगेटिव मेंटेलिटी भी चलती रहती है मार्केट में। तो उसी समय ना आपका ऐड दिखा सोशल मीडिया पे। तो उसी टाइम आपका जो ऐड था उसमें हम लोगों को बहुत इम्प्रेस किया। उसके बाद जब आपका थ्री डेज का एक workshop चल रहा था, हम लोगों ने पार्टिसिपेट किया। तो वो पार्टिसिपेट करने के बाद ना हम लोग फुल कॉन्फिडेंस में आ गए जो कि हम हम export कर सकते हैं।
ग्रेट जयती मैम, सबसे पहले बहुत सारा ग्रेटिट्यूड आपको। जब ये पॉडकास्ट गृहिणियां विशेष तौर पर देखेंगी, उन्हें भी एक नया रे मिलेगा लाइफ में आगे बढ़ने के लिए।
सर।
आप एक मैया हैं, आप एक होम मेकर हैं, हमारे भाई साहब का ध्यान रखती हैं, बच्चों का ध्यान रखती हैं, खाना बनाती हैं, लेकिन उसके अलावा भी आपके पास मन में एक बड़े सपने हैं, हर महिला की तरह, हर इंडिविजुअल की तरह, और उसे पूरा करने के लिए आपने बुटीक इंट्रोड्यूस किया। ये अपने आप में वाइज डिसीजन है कि गोल्स को वो बुटीक मैच नहीं करता तो क्यों ना कुछ बड़ा बिजनेस और अमेजिंग बिजनेस एक्सपेंशन के लिए कुछ सोचा जाए। आपने export को नेगेटिव है ये भी पता किया और उसके बाद आप सीखने के लिए आए, ये बहुत अमेजिंग बात है। Great, thank you very much ma'am. Tell us about, जैसे आपने कहा सोशल मीडिया से आप हम तक पहुंचे और आपने जर्नी स्टार्ट किया, ये जो कंसाइनमेंट भेजा आपने, uh, ये जो प्रोडक्ट फाइनलाइजेशन किया आपने, पहली बार जो शिपमेंट भेजा, व्यूअर्स आप चित्रों के माध्यम से देख सकते हैं यहाँ पर, अ, मैडम जहाँ खड़ी हैं, ये products उन्होंने किस तरीके से पैकेजिंग किया, कंसाइनमेंट मूव किया है।
हाँ। हम्म। हम्म।
बट जयती मैम आपसे जानना चाहूंगा, ये पूरी जर्नी आपने कैसे की? Here you are.
सर ये जर्नी बहुत ही मतलब मेरा बहुत हार्ड था मेरे लिए, क्योंकि एकदम नई थी मैं। अम, आपके जो प्रोग्राम मतलब जो कम्युनिटी है उसमें ज्वाइन करने से पहले मुझे एक्सपोर्ट के बारे में कुछ भी नहीं पता था, सिर्फ एक स्टोरी की जैसा फील था कि हाँ ऐसा होता है। आपका जो workshop है उस उस उसमें अटेंड करने के बाद ना हमको ऐसा लगा कि हाँ हम एक्सपोर्ट कर सकते हैं। आपके कम्युनिटी में ज्वाइन करने के बाद ऐसा लगा कि अरे एक्सपोर्ट हो रहा है, वो भी सक्सेसफुली, एडवांस पेमेंट भी मिल रहा है। तो और <laughs> उसके बाद ना आपको जो डांट है वो पढ़ने के बाद पता चला कि मैं भी कर सकती हूँ।
<laughs> ओह my गॉड, व्यूअर्स को क्या लगेगा, डांटते थे सर।
तो नहीं सर, वो जरूरी है, बहुत जरूरी है, डांट पढ़ना भी बहुत जरूरी है। और वो आपसे मिला सर, ये बहुत मतलब जरूरी था। हमारे जो एक्सपोर्ट मैंने कर सका, मैं जो सक्सेसफुली कर पाई ना, तो इसके लिए आप हंड्रेड परसेंट आप ही हो, क्योंकि मैंने कर पाई।
ग्रेट।
तो मुझे कुछ भी नहीं था सर इंफॉर्मेशन, तो आप आपका कम्युनिटी से सब मिला है, आपके पास से ही सब मिला है, ट्रेनिंग भी मिला है। तो जब भी कोई, मैं कभी भी स्टक हो जाती तो मैं आपको फोन करती ना डायरेक्ट। तो आपने सपोर्ट किया, फुल्ली सपोर्ट किया, तो इसी वजह से ना मैं सक्सेसफुल रही हूँ ये एक्सपोर्ट में।
मैम हमारे लिए ये कर्मा सफल होने वाली बात है, आपको पता है मैम, एक घर में बैठ करके जब व्यक्ति सिर्फ सपने देखता है और उसे राह नहीं मिलती है ना, वो किस छटपटाहट से गुजरता है, we all can understand.
हाँ। हाँ sir.
And आपकी भाषा से, आपके कम्युनिकेशन से काफी लोग इंस्पायर होंगे, क्योंकि आपके लिए हिंदी जिस तरीके से आप व्यक्त करते हैं थोड़ी अलग है, तो लोगों को ये भय रहता है कि कम्युनिकेशन प्रॉपर होना चाहिए तभी ही मुझे पेमेंट मिलता है।
Yes sir.
बट देखिए आपके केस में you received money, your shipment is sent and then buyer is demanding other products. आपका अपने आप में ये सीखने का डेडिकेशन अकल्पनीय है मैम।
Yes.
आपको और भाई साहब को बहुत सारा gratitude, thank you very much ma'am. जैसे ही आपने शिपमेंट भेजा, पेमेंट आया, आपने खुशियां सबके साथ सेलिब्रेट किया, <laughs> फैमिली की क्या फीलिंग रही इसमें?
सर मैंने जब अ, मैं एक्सपोर्ट कर रही थी ये किसी को नहीं पता था, सिर्फ मैं, मेरे हस्बैंड और मेरे बेटा तीनों ही जानते थे, और किसी को नहीं पता था क्योंकि सब लोग डिमोटिवेट ही करते हैं, तो इसलिए मैंने किसी को इन्फॉर्म नहीं किया। उसके बाद जब सबको पता चला, सब तो एकदम मतलब मुंह खुला के खुला रह गया, अरे तुमने एक्सपोर्ट कर दिया, कैसे कर दिया, मतलब पेमेंट मिला कि नहीं। ता- मैंने बोला कि हाँ सब सक्सेसफुली हुआ। अ, तो मेरा सर है जो मुझे फुल्ली सपोर्ट किया है, तो मैंने कर कर पाई।
वाह,
तो उन्होंने बहुत खुश है कि हाँ मैं कर पाई।
राइट। फैमिली में मैम भाई साहब के लिए, बच्चों के लिए उनकी क्या एक्सपीरियंस रही जब ये सारी चीजें हो रही थी?
अरे वो लोग एक्चुअली वो लोग भी बहुत बहुत सपोर्ट किया है, मेरा बेटा भी <laughs> बहुत सपोर्ट किया मुझे, मेरा हस्बैंड भी तो किया ही है। और वो लोग अ, मेरे साथ भी बहुत सफर भी किए हैं।
<laughs> Absolutely, I completely get that. This is more of a families का केस स्टडी, लाइक एक exporter की केस स्टडी नहीं है, एक परिवार की केस स्टडी है।
एकदम।
फैबुलस। मैम, बायर ने एक कंसाइनमेंट लिया, अभी क्या उनकी और कोई रिक्वायरमेंट है या सिर्फ एक ही चाहिए था उनको कंसाइनमेंट?
नहीं सर, वो उनको मैंने पहले जो कंसाइनमेंट भेज दिया तो वो बहुत खुश है और वो ना नेक्स्ट के लिए रेडी, एक्चुअली प्रोसेस चल रहा है, शायद मैं नेक्स्ट वीक में आपको <laughs> गुड न्यूज दे दूंगी कि मुझे एलसी मिल गया फिर से।
<laughs> वाह वाह, कितने और buyers आपको दिखते हैं ऐसे मैम?
सर मेरा एक्चुअली और भी बहुत सारा देश है, कनाडा से बात हो रही है, तो वहाँ पे भी शायद शायद थोड़ा टाइम लगे और दो हफ्ता शायद टाइम लग जाएगा, बट हो जाएगा सर।
एब्सोल्युटली मैम, आपका डेडिकेशन है, आपका हार्डवर्क है। मैम ये पॉडकास्ट देख रहे हैं।
और आपका सपोर्ट भी है सर।
<laughs> हाँ मैया, बिल्कुल सपोर्ट है और हमेशा रहेगा। मैम ये जो पॉडकास्ट है जो देख रहे हैं वो व्यापारीगण हैं और एंटरप्रेन्योर्स जो कि एक्सपोर्ट्स में हैं और जो एक्सपोर्ट करना चाहते हैं उनके इंटरेस्ट का है, इसीलिए ये फेसबुक पे या इंस्टाग्राम में या रील्स में या यूट्यूब पर या शॉर्ट्स में या विज्ञापन में कहीं भी आपको देख रहे होंगे। व्यापारियों को क्या मैसेज देना चाहोगे एक्सपोर्ट इंडस्ट्री के बारे में?
एक्चुअली एक्सपोर्ट ना मैंने जो एक्सपीरियंस किया, अ, अगर प्रॉपरली इंस्ट्रक्शन फॉलो करके ना सब किया जाए तो ये सेफेस्ट बिजनेस है, सबसे सेफ बिजनेस, क्योंकि इसमें पेमेंट का कोई इशू नहीं है। प्रोडक्ट अगर आप ठीक से दे दो तो कोई दिक्कत नहीं है, वो फिर से रिटर्न आएगा। और क्या है ना, एक बार कस्टमर के साथ, बायर के साथ अच्छा रिलेशन बन जाए, प्रोडक्ट अच्छा दे दे दिया जाता है, तो वो लोग ना छोड़ना छोड़ना नहीं चाहते उनको, क्योंकि एक रिलायबल exporter मिलना भी बहुत मुश्किल होता है। तो मुझे लगता है कि अगर इंस्ट्रक्शन फॉलो करके ना export business किया जाए तो एकदम बहुत बढ़िया बिजनेस है।
Amazing, very good, amazing ma'am. Ma'am आपसे बोनस क्वेश्चन जो यूजुअली हम नहीं पूछते हैं वो ये है, अ, महिलाओं को आप क्या मैसेज देना चाहेंगी, जो भी गर्ल्स या लेडीज जो, जो भी like you know they are looking from the perspective of महिलाएं हैं, गृहिणियां हैं, उनको क्या मैसेज देना चाहोगे आप?
हाँ सर, उनके लिए यही मैसेज है कि हम लोग लड़की है तो सब कुछ कर सकते हैं, राइट? कुकिंग भी कर रहा है, केयरिंग भी कर रहा है, सब कुछ कर रहा है ना, तो एक्सपोर्ट भी कर ही सकते हैं। It's like a <laughs> it's like a dish, you know, special dish हम बनाते हैं ना, पंद्रह मिनट लगता है किचन में, बट शायद ये बनने में पंद्रह दिन या फिर पंद्रह हफ्ता लग सकता है, बट ये बन जाएगा।
<laughs>
थोड़ा सा इंस्ट्रक्शन फॉलो करना है और थोड़ा सा डेडिकेशन देना है।
Wow, <laughs> look at this मनाओ ma'am.
अपना लड़ाई तो अपने को लड़ना ही है, और साथ में ना आप जैसे कोई साथी मिल जाए ना तो जीत तो पक्की है सर।
<laughs> Wow, wow ma'am, that's amazing of you. Export भी एक डिश की तरह है, इंग्रेडिएंट्स को इकट्ठा करो और टाइम दो, हो सकता है आधे घंटे में ना बने, दस दिन में बने, पंद्रह दिन में बने, पर जब बनती है बड़ी स्वादिष्ट है।
हाँ। हाँ,
वाओ, <laughs>
जब बनती है ना तब बहुत स्वादिष्ट लगता है, और सब सबके सबसे <laughs> मतलब बहुत अप्रिसिएशन भी मिलता है।
बहुत स्वादिष्ट लगता है। <laughs> वाओ वाओ, इसीलिए मैम हमने पॉडकास्ट का टाइटल भी यही दिया हुआ है, HomeMaker Turned as an Exporter. Great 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 ma'am, हमारा प्रोग्राम का या हमारा क्या रोल रहा, क्या शेयर करना चाहेंगे? Here you are.
फिर आप, आपके बिना एक्चुअली ना ये अधूरा है, नहीं हो सकता। ठीक है, एक्चुअली मैंने जो एक्सपीरियंस किया मैं वही बता रही हूँ, क्योंकि मुझे कुछ इन्फॉर्मेशन था ही नहीं। मुझे कुछ एक स्टोरी की जैसा था, जहाँ एक्सपोर्ट होता है हमारे देश में, कुछ प्रोडक्ट बनता है, बाहर जाता है, पैसा आता है। बट सब लोग ऐसा ही बोल रहे कि यार पैसा नहीं आता, उसमें मत जाओ, ये मत करो, वो मत करो। पर हमने आपसे सीखा है सर कैसे बिजनेस करते हैं, कैसे एक्सपोर्ट करते हैं, कैसे इंस्ट्रक्शन फॉलो करते हैं। आपका जो इंस्ट्रक्शन, जो आपका जो सिस्टम है ना, कभी कभी लगता था अरे मतलब कैसे करूँ, मतलब जब कंफ्यूजन हो जाती थी ना, बस आंख बंद करके ना आपका इंस्ट्रक्शन फॉलो करती थी तो हो जाता था। तो आपके बिना ये पॉसिबल ही नहीं था मेरे लिए। तो आपने हंड्रेड परसेंट ही बहुत बहुत सपोर्ट किया आपने, जब भी जरूरत थी आप थे हमारे साथ।
Gratitude ma'am, gratitude.
तो आप तो बोला ना एकदम सारथी की तरह थे।
Great, great ma'am, thank you very much ma'am, really appreciated your genuine communication and many lives will be touched through your case study. My dear viewers, that was respected Jayati ma'am, HomeMaker turn as an exporter. In fact, she will be super serial exporter because she is with us. Jayati ma'am, बहुत बहुत शुक्रिया अपना समय देने के लिए, यहाँ पर आकर अपने अपना एक्सपीरियंस शेयर किया। ये जब लोगों तक पहुंचता है उनके अंदर भी प्रेरणा आती है कि उन्हें एक्सपोर्ट करना चाहिए। बहुत बहुत शुक्रिया आपका।
हाँ सर, export तो करना ही चाहिए।
My dear viewers, एक yes, so coming back to you viewers, अगर आप एक्सपोर्ट नहीं करते हैं तो दो चीजें हैं, सिंप्लीफाई करते हैं, या तो आपको नॉलेज नहीं है, या तो नॉलेज है तो आपने इंप्लीमेंटेशन नहीं किया है। तो करना क्या है, अगर नॉलेज नहीं है तो सीख लीजिए। कहाँ सीखोगे? आपके घर के पास, आपके ऑफिस के पास, आपके फैक्ट्री के पास, वर्चुअली, या फिर हमारे पास, जहां भी आपको सही लगता है आप सीख जाओ। फिर आपने जो सीखा है उसे इंप्लीमेंट करो। अब यहाँ पर मैं पहली बार पब्लिक डोमेन पे आपसे कम्युनिकेशन करना चाहता हूँ। इंप्लीमेंटेशन हर एक का अपना जर्नी है, कोई हड़बड़ाहट नहीं है। आपकी जो फिक्स इनकम है उसे डिस्टर्ब मत करिए और एक्सपोर्ट में आइए। रोज का कुछ समय बिता करके भी आप लर्निंग और इंप्लीमेंटेशन के लिए आगे बढ़ते हैं तो क्यूमुलेटिवली मैजिकल रिजल्ट्स होते हैं। इसीलिए हमने पॉडकास्ट के माध्यम से आप सब लोगों तक सही मैसेज पहुंचे, आपको ये पूरी की पूरी जर्नी करवाते हैं। आप यहां तक बने रहे। Thank you everybody. I am looking forward to assist you in one more podcast. Jayati ma'am, looking forward to serve you so that you can be that super serial exporter. Gratitude to you. Thank you.
Thank you sir, thank you so much.